शिवसेना यूबीटी के राज्यसभा सांसद संजय राउत ने कहा है कि ऐसा लग रहा है जैसे यूपी की बीजेपी सरकार और केंद्र की बीजेपी सरकार ने रामलला को किडनैप कर रखा है। राम मंदिर में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा आयोजन का आमंत्रण न मिलने पर संजय राउत ने कहा, यूपी में बीजेपी की सरकार है और केंद्र में बीजेपी की सरकार है। ऐसा लगता है कि उन्होंने भगवान श्री राम को किडनैप कर रखा है। हम क्या उनके बुलावे का इंतजार कर रहे हैं? जब बीजेपी का कार्यक्रम खत्म हो जाएगा तो हम रामलला के दर्शन के लिए जाएंगे। बीजेपी कौन होती है रामलला का बुलावा देने वाली? भगवान खुद अपने भक्तों को बुलाता है और भक्त उनके दरबार में खुद पहुंच जाते हैं। बीते दिन शिवसेना यूबीटी ने बताया कि 22 जनवरी को अयोध्या के राम मंदिर में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में उसे बुलाया नहीं गया है। शरद पवार ने भी बुधवार को कहा कि उन्हें भी आमंत्रित नहीं किया गया है। इस आयोजन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सहित 6000 से अधिक लोगों के शामिल होने की उम्मीद है। शुक्रवार को जेडीयू ने राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक बुलाई है। चर्चा है कि जेडीयू में सब कुछ ठीक नहीं है। इस बैठक को लेकर पूछे गए सवाल पर नीतीश कुमार ने कहा, सब कुछ सामान्य है, हर साल एक बैठक करने का प्रावधान है, वही बैठक है, सब कुछ नॉर्मल है। इसका बाद तेजस्वी यादव ने भी कहा कि लोग बिहार में हो रहे विकास से ध्यान भटकाना चाहते हैं, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। दरअसल बीते दिनों इस बात की चर्चा तेज हो गई कि लल्लन सिंह जेडीयू अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे सकते हैं। चर्चा तेज हुई तो बिहार सरकार में मंत्री विजय चौधरी को सामने आना पड़ा।